भगवान श्री राम और उनके भाई और माता सीता के वनवास हो जाने के बाद अयोध्यावासी बहुत दुखी रहने लगे। राजा दशरथ राम और लक्ष्मण के वियोग के दर्द को भी झेल नहीं सके और उनकी मृत्यु हो गई। पिता के निधन की खबर सुनकर भगवान श्री राम और उनके छोटे भाई लक्ष्मण को गहरी ठेस पहुंची। दोनों भाइयों ने जंगल में ही पिंडदान करने का फैसला लिया। पिंडदान के लिए दोनों भाई जंगल में ही आवश्यक सामग्री एकत्रित करने के उद्देश्य से निकल गए। एक और पिंडदान का समय निकलता जा रहा था। ऐसे में माता सीता ने अपने पिता तुल्य राजा दशरथ जी का पिंडदान उसी समय भगवान राम और लक्ष्मण के बिना करने का फैसला लिया था। माता सीता ने पूरे विधि विधान के साथ पिंडदान किया। जब प्रभु राम और लक्ष्मण लौट कर आए तो उन्हें पूरी बात बताई और कहा कि उस समय पंडित, कौवा, फल्गु नदी और गाय उपस्थित थे। माता सीता ने कहा कि प्रभु, आप साक्षी के तौर पर आप इन चारों से पूछ सकते हैं। श्री राम ने इस बात की पुष्टि के लिए जब चारों से पूछा तो उन्होंने झूठ बोलते हुए इनकार कर दिया और माता सीता की इस बात को पूरी तरह से झुठला दिया, क्योंकि उन्हें लगा कि माता सीता झूठ बोल रही हैं और प्रभु नाराज हो गए। इस बात पर माता सीता क्रोधित हो गई और झूठ बोलने की सजा देते हुए आजीवन श्रापित कर दिया। माता सीता ने पंडित को श्राप दिया कि पंडित को कितना भी मिलेगा लेकिन उसकी दरिद्रता कभी दूर नहीं होगी। कौवे को श्राप दिया कि उसका अकेले खाने से कभी भी पेट नहीं भरेगा और आकस्मिक मृत्यु होगी। फल्गु नदी को श्राप दिया कि पानी गिरने के बावजूद नहीं ऊपर से हमेशा सूखी ही रहेगी और नदी के ऊपर पानी का बहाव कभी नहीं होगा। माता सीता ने गाय को श्राप दिया कि घर में पूजा होने के बाद भी गाय को हमेशा जूठन ही खाना पड़ेगा। इन सभी बातों का जिक्र रामायण में भी मिलता है, जिसकी सजा आज तक ये चारों जीव भुगत रहे हैं।